जय माता दी सभी को। Navratri special में आज हम नवरात्रि की पूरी थाली बना रहे हैं, व्रत वाली थाली बनाएँगे। तो देखिए उसमें हमने पूड़ी है और साबूदाना के बड़े हैं और मिठाई भी बनाई है एक और साथ में खीर बनाई है। तो देखिए सभी चीज़ें हम आपके साथ शेयर करेंगे। तो पहले हम कर मिठाई की तैयारी कर लेते हैं। जो मैंने मिठाई बनाई है मूंगफली दाने से बनाई है। तो ये देखिए हमने मूंगफली दाने को भूंज लिया है अच्छे से, बिल्कुल इन्हें रोस्ट कर लिया। इन्हें बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, मतलब हमें एकदम जलाना भी नहीं है, एकदम कम भी नहीं रखना है। देखिए इस तरह से ये हमारे मूंगफली दाने भून गए हैं। अब उसी कढ़ाई में हम क्या कर रहे हैं कि थोड़ा सा घी डाल दे रहे हैं और जो हमें इसमें मिठाई में जो ड्राई फ्रूट्स डालने हैं ना, हम वो इन्हें इसके साथ इसी घी में उन्हें हम ऐसे तल लेंगे, मतलब सेक लेंगे। इस तरह से मैंने सभी काट लिए थे। आप जो भी खाना चाहते हैं आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। मैंने काजू बादाम पिस्ता ही लिया है, ज़्यादा नहीं लिया है। तो बस ये इतनी चीज़ों को मैंने बारीक पहले काट लिया था, उसके बाद हमने घी में उसे इस तरह से भून कर निकाल लिया है। तो अच्छे तरह से ये क्या होता है, इसका सोंधा सोंधा टेस्ट आ जाता है, अच्छे हो जाते हैं इससे। ऐसा करने से, कच्चा डालने से अच्छा है थोड़ा घी में रोस्ट करके डाल दें तो अच्छा टेस्ट आता है। अब मैंने फिर सेम कढ़ाई में क्या किया है कि थोड़ा सा घी और डाला है। और ये जो मैं आटा ले रही हूँ ना, ये राजगिरे का आटा है जो हम व्रत में खाते हैं, ये वही आटा है। तो देखिए इसे भी अच्छा हमने ब्राउन होने तक सेक लिया है। अब उसको भी हमने निकाल दिया है। फिर हमने क्या किया है कि हमें जो मिठाई बनाना है ना, उसकी ये चाशनी बनाएँगे। तो चाशनी के लिए मैंने ये पानी डाल दिया है इसमें, मतलब एक कप से मैं नाप कर नहीं डाल रही हूँ, फिर भी आपको दिखा देती हूँ मैं कि एक कप से थोड़ा कम ही डाला था, क्योंकि चाशनी में आपको आगे दिखाऊँ किस तरह से हमें चाशनी बनानी है। और साथ में इसमें हमने क्या किया है कि शक्कर डाल दी है। तो मीठा आप जैसा भी पसंद करते हैं खाना वैसा आप खा सकते हैं, डाल सकते हैं। तो फिर क्या किया हमने मूंगफली दाने के छिलके निकाल लिए हैं और उसके बाद हमने इसे मिक्सर जार में पल्स मोड पर इसे इस तरह से दरदरा, कहीं कहीं दाने भी हैं जो अच्छे लगते हैं खाने में, दाने भी छोड़ दिए हैं और उसे पीस कर हमने तैयार कर लिया है। अब हमने क्या किया, जिसमें हमें बर्फ़ी को जमाना है ना, तो एक प्लेट ट्रे आपके पास जो भी हो वो ले सकते हैं। उसको ग्रीस कर दिया हमने, घी लगा के अच्छे से रख दिया है। अब हम चाशनी को देख लेते हैं कि हमारी चाशनी कितनी तैयार हुई है। तो ये देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ, इस तरह से थोड़ी सी थोड़ी सी है ना चाशनी गाढ़ी गाढ़ी रहना चाहिए, जैसे चिपचिपी मतलब पतली नहीं रखना है हमें, थोड़ी सी गाढ़ी। और फिर देखिए हमने गैस को बंद कर दिया है। अब इस तरह से हमारी चाशनी ये बनकर तैयार हो गई है। अब इसमें हम क्या करेंगे, ये डाल दिया हमने मूंगफली के दाने जो हमने पीस के रखे थे, और इसी में हम डाल देंगे जो राजगिरे का आटा हमने सेक के रखा है। अब बस इसे हमें अच्छी तरह से मिक्स करना है चाशनी के साथ।
अभी हमने गैस को बंद कर दिया है तो ये चाशनी जो हमने बना के रखी थी ना, ये थोड़ी सी गाढ़ी और हो जाएगी। जब हम इसे इस तरह से मिलाते जाएँगे ना, मिक्स करते जाएँगे तो चाशनी अच्छी गाढ़ी हो जाएगी। फिर ये थोड़ा सा घी भी हमने इसमें डाल दिया है। और अगर आपको ये लगता है कि चाशनी हमारी थोड़ी सी पतली रह गई है या मतलब गाढ़ी नहीं हो पाई है या जमने में कोई प्रॉब्लम होएगी तो आप गैस को फिर से ऑन करके और चाशनी को गाढ़ा कर सकते हैं। ये देखिए, अब हम क्या करना है कि इसमें हमने जो ड्राई फ्रूट्स रखे थे ना, सेक कर वो भी डाल दिए हैं, मिक्स कर दिए हैं और ये हमने थाली में बर्फ़ी को हमारा सेट करने के लिए हमने डाल दिया है। अब ये मुझे लग रहा था कि मैं पतली बनाऊँगी बर्फ़ी तो मैंने बड़ी थाली ले ली थी, लेकिन फिर बाद में सोचा कि नहीं, मैं थोड़ा सा मतलब बर्फ़ी के जो पीस है ना, जो काटेंगे हम तो थोड़ी मोटी रखना चाहिए तो फिर मैंने इसको आधी थाली में ही सेट किया है। आपको जिस तरह से भी आपके पास अगर ट्रे है, कोई छोटी थाली है, कोई भी मतलब डब्बे का ढक्कन होता है ना, कुछ भी रहता है तो आप उसमें इसे बना सकते हैं, सेट कर सकते हैं। तो ये देखिए कितनी अच्छी दिख रही है। हमने ऊपर से भी इसमें जो थे ना हमारे ड्राई फ्रूट्स, उन्हें और सजा दिए हैं और ये कट कर लिए। कट करने के बाद ये देखिए अभी थोड़ी गर्म थी, इसलिए छूने में भी गरम गरम लग रही थी। ठंडी होने के बाद ये बहुत अच्छी जमेगी और मैं आपको तोड़कर भी दिखाती हूँ कि ये बर्फ़ी कितनी अच्छी बनी है। तो ये फलाहारी मिठाई है, आप इसे बना सकते हैं और व्रत में खा सकते हैं। माता रानी को भोग लगा सकते हैं मीठे का। ये देखिए, अब हम एक मीठा और बनाएँगे, जो बनाएँगे साबूदाने की खीर। तो ये देखिए मैंने क्या किया है कि दूध ले लिया है थोड़ा सा। मैं थोड़ा ही बना रही हूँ क्योंकि क्वांटिटी बहुत ज़्यादा नहीं बना रही हूँ मैं किसी भी चीज़ की। तो ये देखिए अब मैंने क्या किया है कि दूध को अच्छे से जब गर्म हो चुका था तब हमने साबूदाना जो गला के रखा था ना, भीगा हुआ साबूदाना था जो चार से पाँच घंटे तक गला हुआ रहता है ना, वही था। और उसको हमने इसमें डाल दिया है दूध में और अच्छी तरह से जब वो मतलब पक गया था, ट्रांसपेरेंट जैसा हो रहा था ना, थोड़ा सा पका ही था जैसे, और हमने उसमें शक्कर डाल दी थी। शक्कर भी अच्छे से पक गई है। उसके बाद हमने इसमें क्या किया, दूध मसाला डाल दिया है, जिसमें सब मिक्स रहता है ना, वो मसाला डाल दिया है। और फिर हमने ये जो ड्राई फ्रूट्स हमारे और भी बचा लिए थे हमने, जो भून के रखे थे, वो भी इसमें डाल दिए हैं। और अब इसे हमने क्या किया, बंद कर दिया, क्योंकि खीर को थोड़ा सा पतला ही रखते हैं ना हम, साबूदाने खीर को, तब वो ठीक रहता है। पतला रखने से क्या होता है ना कि बाद में वो मतलब ठीक हो जाएगी, थोड़ी गाढ़ी हो जाएगी। अभी मैंने क्या किया है कि अब ये साबूदाना जो और गलाया हुआ था ना हमने, उसी में से हमने खीर बनाई थी। और ये थोड़ा सा जो गला हुआ साबूदाना था तो उसमें हमने है ना साबूदाने के हम वड़े बनाएँगे। तो ये बॉयल आलू थे, उबले हुए आलू को हमने कद्दूकस कर कर और साबूदाने में मिक्स कर लिया है और थोड़े से मूंगफली दाने को हमने पीस के डाला है।
मैं साबूदाने के बड़े कैसे बनाती हूँ वो मैं आपको दिखा रही हूँ। हाँ, इसमें अगर आप चाहें ना तो मूंगफली दाने को मतलब स्किप कर सकते हैं, किसी किसी को नहीं पसंद रहते हैं तो वो ना डालें। फिर डाला था हमने इसमें क्या, हरी मिर्ची, अदरक और जीरा कूट के डाला था। फिर हमने ये डाल दिया हरा धनिया और डाल दिया है स्वाद के अनुसार नमक। तो ये हमारे बड़े का जो बैटर बोल सकते हैं, इसको डो बोल सकते हैं, जो भी है, मतलब सॉरी बैटर तो नहीं बोलेंगे क्योंकि ये तो गीला नहीं है। तो ये डो हमने तैयार कर कर रख लिया है। अब हम साथ में क्या करेंगे कि पूड़ी भी बनाएंगे। तो मैं बहुत थोड़ी सी पूड़ी बना रही हूँ क्योंकि व्रत में बहुत ज़्यादा लगती नहीं है चीज़ें, और मैं जो इतनी चीज़ें बना रही हूँ ना, ये ज़रूरी नहीं है कि आप सारी चीज़ें बनाएं, आप एक एक करके हर दिन बना सकते हैं। तो ये देखिए, अभी पूड़ी में मैंने सेम मसाला डाला है जो हमने बड़े में डाला था, हरी मिर्ची, अदरक और जीरा कूटा हुआ। और आलू भी हम वही जो है वही आलू ले रहे हैं। अब बस इतना है कि इसमें हमें आलू ज़्यादा नहीं लेना है। मैंने जो एक और रेसिपी डाली है ना, आलू और राजगिरे के आटे की जो मैंने पराठे बनाए थे, उसमें हमने आलू की मात्रा ज़्यादा रखी है और इसमें हमें बहुत कम आलू लेना है। वो हमने क्या किया था कि उसको कपड़े के ऊपर बनाया था, वो रेसिपी भी मैंने डाली हुई है अभी, तो आप वो भी देख सकते हैं। पराठे वाली वो भी बहुत अच्छी बनती है। और ये डाल दिया हमने नमक, हरी मिर्च, अदरक और जीरा का कूटा हुआ पेस्ट डाला है और हरा धनिया डाला है और नमक और आलू। मैंने रिपीट कर दी है आपको सारी सामग्री क्या क्या डाला है। और हमने देखिए बिना पानी के इसे, इस आटे को अच्छे से गूँथ लिया है। अब हम क्या करेंगे कि साबूदाने के बड़े बना लेंगे। तो ये बड़े बनाने के लिए हमने क्या, थोड़ा पानी ले लेना है हाथ में और उसे इस तरह से गोल गोल करके और बना लेना है। बहुत आसानी से बन जाते हैं। अब इस जगह पे क्या होता है ना कि मूंगफली दाने किसी किसी को पसंद नहीं आते हैं, जैसे जल जाते हैं या फूटने लगते हैं, कुछ भी है, तो आप उसको ना, ना नहीं डालना चाहें तो ना डालें। अब ये हमने देखिए सिर्फ इतना ही आटा गूँथा था जिससे चार पूड़ी बनकर हमारी तैयार होंगी और इसे हम आसानी से बेल सकते हैं, बहुत ही अच्छे से बिल जाती है। थोड़ी किनारी पे से फटेगी लेकिन चलता है, ऐसा कुछ नहीं है। अब ये देखिए तेल भी हमने कढ़ाई में एक साइड गरम कर लिया था। अच्छी तरह से जब ये तेल गरम हो जाए ना, बिल्कुल मतलब ज़्यादा गरम तेल में ही हमको बड़े को डालना है। अगर आप कम धीमे उसमें डालेंगे ना, तेल अगर ज़्यादा गरम नहीं हुआ है तो ये बड़े क्या होगा ना कि चिपक जाएंगे और ये अच्छी तरह से नहीं बनेंगे, मतलब ये फैल भी सकते हैं, तेल के अंदर फूट सकते हैं। तो इस चीज़ का आप ध्यान ज़रूर रखें कि तेल अच्छी तरह से गर्म होना चाहिए, तभी हम इसमें बड़े डालें। ये देखिए हमारे बिल्कुल भी नहीं मतलब उसमें टूटे हैं और इसमें ऑयल भी बहुत ऐसा लग नहीं रहा है कि इसके अंदर ऑयल ज़्यादा आया हुआ है और बने भी बहुत अच्छे थे।
ये देखिए, बिल्कुल बिना चिपके हुए और हमारे साबूदाने के बड़े बहुत अच्छे बनकर तैयार हुए हैं। मैंने अभी थोड़ा सा डो रख दिया था। अभी सिर्फ़ गरम गरम इतने ही बनाए थे मैंने। अब ये देखिए, मैं पूड़ी भी आपको तलकर दिखा रही हूँ। ये एक पूड़ी मैंने पहले तल ली है। अभी मैं क्या करूँगी कि साथ में ही तीनों पूड़ी डाल दूँगी। बस यहाँ पर एक गलती जो हुई थी, वो ये थी कि जो गैस की फ्लेम थी ना, वो बिल्कुल धीमी हो गई थी। तो उस वजह से आपको दिख रहा होगा कि ये पूड़ी जो है हमारी थोड़ी सी मतलब मैं बाद में मैंने तेज़ किया था तो कड़क बन गई है। बाकी ऐसा कुछ नहीं है, बन लगने, खाने में तो वो भी बहुत अच्छी लग रही थी। पर बस यही रहता है ना कि कुछ कुछ चीज़ों में गैस की जो फ्लेम रहती है ना, उसका बहुत ध्यान रखना पड़ता है कि हमारा अगर मतलब मद्दा है, कम है तो किस चीज़ में तेज़ करना है, किसमें कम करना है, इन चीज़ों का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी रहता है। अब हम ये थाली लगा लेते हैं। तो मैंने क्या किया है कि खीर रख दी है। देखिए अब खीर भी आपने देखा होगा कि पहले से बहुत गाढ़ी हो गई थी और साथ में हमने दही रखा है। दही से क्या होगा ना कि हम बड़े और पूड़ी जो बनाई है वो खाएँगे। और साथ में हमने क्या किया है कि जो हमारी मिठाई बनाई थी ना तो वो भी रख ली है। तो ये देखिए आज की हमारी व्रत की यही थाली है और आप मुझे बताइए ये थाली कैसी बनी थी और आप लोग खुद भी बनाकर देखिए। ये देखिए मैंने खीर में जो ड्राई फ्रूट्स थे ना, वो भी थोड़े से ऊपर से डाल दिए हैं। खीर मिठास में बहुत अच्छी थी, मीठा इसमें बहुत अच्छा डला हुआ था और दही भी बहुत अच्छे तरीके से हमने क्या किया कि ज़्यादा नहीं कुछ किया, उसको सिर्फ हल्का सा फेंटा है और नमक डाला है। सेंधा नमक सब में हमने पूरी फलाहार में सेंधा नमक, फलाहारी नमक का ही यूज़ किया है। अगर इसमें चाहें तो हरी मिर्च वगैरह का तड़का भी लगा सकते हैं दही में, या हरी मिर्च को कूट कर चटनी को ऐसे डाल सकते हैं। तो ये देखिए हमारी थाली बनकर तैयार है। साबूदाने के बड़े सिंघाड़े सिंघाड़े सॉरी राजगिरे के आटे की पूड़ी, दही और खीर। तो आप मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताइए कि आज की रेसिपी आपको कैसी लगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। ये देखिए मैंने वड़ा तोड़कर दिखाया आपको कितना अच्छा बना था और पूड़ी भी हमारी बहुत सॉफ्ट बनी थी। Thank you friends.